NAMASKAR, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Masala gobhi aloo. तो आप सोच रहे होंगे कि इसमें नया क्या है, तो इसमें नया बहुत कुछ है। ये सब आपको मेरी वीडियो देखने के बाद पता चलेगी। और वैसे भी अगर ठंडी के मौसम में आलू गोभी नहीं खाया तो क्या खाया। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मसालेदार आलू kobhi masala. बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर एक गोभी लूँगी और इसे अच्छी तरह से हल्के मीडियम साइज में कट कर लेंगे और फिर इसे वॉश कर लेंगे। तो हम इसे अच्छी तरह से कट कर लेते हैं और वॉश कर लेते हैं। और फिर हम उसी के साथ यहाँ पर लेंगे आलू जो कि बड़े बड़े साइज में कट किए हुए हैं। और उसी के साथ हम यहाँ पर लेंगे प्याज और टमाटर, धनिया के पत्ते और हरी मिर्च। और इसे प्याज को मैंने पतला पतला स्लाइस में कट कर लिया है। तो अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर एक पैन गरम कर लिया है और उसमें पानी को भी ऐड कर चुकी हूँ। और पानी को हल्का गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे गोभी को। गोभी को हल्की हल हल्के हाथों से चलाएंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे हल्की सी नमक और थोड़ी सी हल्दी पाउडर और इसे एक उबाल आने तक कुक करेंगे। इस तरह से करने से ये क्या होता है कि हमारी गोभी में हल्दी अच्छी तरह से मिक्स हो जाती है और हमें इसे कुक करने में भी आसानी होती है। तो देखिए इसमें एक उबाल आ चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए हल्दी कितनी अच्छी से मेल्ट हो चुका है गोभी में। और फिर हम इस पानी का क्या करेंगे ये आपको पता लगाना है, तो हमारी ये वीडियो देखिए। और फिर हम इसी पैन में ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल, क्योंकि हमें गोभी को फ्राई करना है। तो जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम इसमें गोभी ऐड कर लेंगे और इसे धीमी आंच पे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब गोभी हल्का फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में।
अब हम इसी पैन में और ऑयल ऐड करेंगे जितनी आपको आवश्यकता हो। फिर हम इसमें छौंक लगाएंगे और छौंक लगाने के जो जो इंग्रेडिएंट्स हैं हम सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम वीडियो के लास्ट में नोट कर लिए हैं, इसीलिए आप मेरे वीडियो को एंड तक देखिए। और जब इसमें खुशबू आने लगे तब हम इसमें ऐड कर लेंगे प्याज और प्याज को हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक कुक करेंगे। और इसे जल्दी कुक होने के लिए हम आपको एक सीक्रेट बात बताते हैं, आप इसमें थोड़ी सी चीनी ऐड कर लीजिएगा, इसे जल्दी कुक हो जाएगा। तो देखिए इसमें हल्का सा चीनी डालने के बाद ये कितनी जल्दी से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे आलू और आलू को जल्दी कुक होने के लिए इसमें हम ऐड करेंगे सॉल्ट। और सॉल्ट यहाँ पर पानी छोड़ेगा तो हमारी आलू बहुत जल्दी कुक होगी और ये हल्का जूसी टाइप का भी होगा। तो आप आलू में नमक इसी टाइम ऐड करिएगा और फिर इसे कवर कर कर कुछ मिनट और कुक करेंगे या जब तक ये हल्का फ्राई हो जाए। तो देखिए ये हल्का फ्राई होने लगा है और ये भी देखिए इसमें पानी छोड़ने लगा है। तो इसका जूसी जो निकलने लगा ना, तो वो उससे हमारी आलू बहुत ही क्रिस्प बनेगी। और फिर हम इसे हल्का कवर कर कर कुछ देर और पकाएंगे और फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो अब आई मसालों की बारी। तो मसालों में हम यहाँ ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसी टाइम पे इसमें ऐड करेंगे टमाटर और धनिया के पत्ता को और साथ में ही हम ऐड करेंगे कसूरी मेथी। लोग अक्सर कसूरी मेथी बाद में ऐड करते हैं, हम आपको सजेस्ट करते हैं आप इस टाइम ही कसूरी मेथी ऐड करिए, इससे इसका खुशबू भी बरकरार रहता है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और फिर हम इसे कवर कर कर टमाटर को गलने तक पकाएंगे। तो देखिए हमारी टमाटर बहुत अच्छी तरह से गल चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गोभी को। तो हम यहाँ पर गोभी ऐड कर लेते हैं और साथ में ही हम ऐड करेंगे और सारे मसाले। और इसका नाम मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। फिर हम इसमें थोड़ी सी पानी ऐड कर कर इसे हल्का सा कुक करेंगे। और ये सारी चीज़ें हम धीमी आंच पर ही करेंगे, क्योंकि धीमी आंच पर कुक करने से सब्जी का स्वाद ज़्यादा बढ़ता है। और फिर हम इसे कवर कर कर कुछ मिनट के लिए और कुक करेंगे। अब देखिए ये पानी अच्छी तरह से छोड़ चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी को। आप चाहो तो आप इस तरह से भी इसे खा सकते हैं रोटी के साथ, पर मैं यहाँ पर ग्रेवी वाली बता रही हूँ, तो मैं यहाँ पर ऐड करूँगी पानी इसे कुक होने तक और इसे कवर कर कर उबाल आने तक हम कुक करेंगे।
अब देखिए इसमें उबाल आ चुका है अच्छी तरह से। अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला, और ये गरम मसाला घर का बना हुआ है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे घी। ये है सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स, इससे हमारी सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। और फिर हम इसे कवर कर कर कुछ मिनट के लिए, एक से दो मिनट के लिए ही कुक करेंगे। अब एक दो मिनट कुक होने के बाद देखिए कितनी लाजवाब बनी है Aloo kobhi masala, है ना ये बहुत ही अलग। अब हम इसे सर्व करेंगे, तो इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसे गार्निशिंग करेंगे हरा धनिया के साथ। आप इसके इंग्रेडिएंट्स नोट करिए। तो तैयार है गर्मा गर्म Masala kobhi aloo. इसे आप रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, या फिर चावल के साथ खाइए, या फिर भात के साथ खाइए। ये बहुत ही टेस्टी लगेगा हर चीज़ के साथ खाने में। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। तो अच्छी लगी है तो एक लाइक तो बनता है, और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फैमिली में, रिलेटिव में, या फिर अपने फ्रेंड्स में, ताकि वो लोग भी इसका लुत्फ़ उठा सके। तो फिर मिलते हैं। और एक ख़ास बात, आपने अगर मेरे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रही हूँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। मैं इसी तरह की रेसिपी हमेशा अपने वीडियो अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में लाती रहती हूँ। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and नमस्कार।